नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ऑल टेक्निकल सॉल्यूशन में। तो दोस्तों, अगर आपके पास एयरटेल का सिम है और आपका जो दिन का डेटा है, चाहे वो डेढ़ जी हो या दो जी का जो पैक है, वो अगर ख़त्म हो जाता है, मतलब जिसका जो डेली लिमिट है वो अगर ख़त्म हो जाता है, तो उसके बाद हम इंटरनेट कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे थोड़ा सा पैसा खर्च करना पड़ेगा। उसके बावजूद आपको ये डेटा का जो नया प्लान है ये आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो दोस्तों इसके लिए आपको यहाँ पे फ़ोन पे या गूगल पे जो भी ऐप से आप अपने फ़ोन को recharge करते हो उस ऐप को यहाँ पे आपको जाना होगा। तो मैं यहाँ पे फ़ोन पे पे जाता हूँ और इसे यहाँ पे ओपन करके लेता हूँ। तो उसके बाद दोस्तों इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आ गया। तो उसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, मोबाइल recharge का जो ऑप्शन है वहाँ पे हमें जाना होगा। उसके लिए दोस्तों हमें अपने नंबर पर यहाँ पे क्लिक करके लेना है। उसके बाद दोस्तों हमारे नंबर के लिए यहाँ पे जो भी प्लान्स है वो हमें यहाँ पे दिखा रहा है। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, तो यहाँ पे आपको कोई भी पैक सिलेक्ट नहीं करना है दोस्तों। आपको इस कॉलम को थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल करना है और आगे आपको डेटा मिल रहा है तो इस डेटा पे आपको क्लिक करके लेना है। तो दोस्तों इस सिस्टम में आपको सिर्फ डेटा मिलेगा, यानी कि जो आपका जो फ़ोन का जो डेटा है या एमबी है वो आपको यहाँ पे मिलने वाले है। यहाँ यहाँ पे आपको कोई भी कॉल या वैलिडिटी यहाँ पे बढ़ा के नहीं मिलने वाली है, सिर्फ आपको यहाँ पे data pack बढ़ा के मिलने वाला है। तो दोस्तों आप नीचे आपके हिसाब से आप प्लान यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपको एक दिन के लिए चाहिए तो आप यहाँ पे उन्नीस रुपये का recharge देख सकते हैं, जिसे आप डाटा एड ऑन यहाँ पे कह सकते हैं। तो दोस्तों ये 19 का डाटा एड ऑन का recharge मारने के बाद आपको वन जी बी आएगा और वो आपको उसी दिन में यहाँ पे ख़त्म करना पड़ेगा। उसके अलावा दोस्तों आपको 301 में यहाँ पे 50 जी बी मिलेगा। तो दोस्तों ये 50 जी बी जब तक आपके प्लान की वैलिडिटी है तब तक ये आपको यहाँ पे यूज़ करने को मिलने वाला है। उसके बाद दोस्तों आपको ये फिफ्टी एट रुपीज़ का जो भी मिल रहा है वो भी आपको आपके पूरे पैक की वैलिडिटी के लिए आपको यहाँ पे मिल रहा है। इस तरह से आपको बहुत सारे पैक्स यहाँ पे मिल रहे हैं। तो अगर आपका डेटा ख़त्म हो जाता है तो, तो आपको यहाँ पे बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं। तो दोस्तों इस data pack से आप recharge करके आप अपने डेटा को यहाँ पे बढ़ा के ले सकते हैं। तो दोस्तों इस पैक के बारे में मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि समझ लीजिए आपने ये 148 का recharge कर लिया, उसमें आपको फिफ्टीन जी बी आ रहा है पर पैक के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे ये सबसे पहले यूज़ नहीं होगा दोस्तों, जब आपका डेली लिमिट यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद ही ये पैक एक्टिवेट हो जाएगा और दोस्तों इसमें से जो डेटा है वो यहाँ पे यूज़ हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा और आपको ये वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो दोस्तों चलिए आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, वंदे मातरम।